पेट्रोलियम विभाग से जुड़ा हुआ ये मामला है। ये निर्णय जो डोमेस्टिक गैस प्राइसिंग गाइडलाइंस है हमारी 2014 की, उसमें कुछ संशोधन करने का निर्णय किया गया है। और इस निर्णय का सीधा लाभ पाइप नेचुरल गैस जो घरों में भी आती है डोमेस्टिक यूज़ के लिए, या गाड़ियों में भी आप इस्तेमाल करते हैं, कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस से लेके इंडस्ट्री से लेके फर्टिलाइज़र प्लांट तक, इन सबको इसका लाभ मिलेगा। इससे गैस के दाम कम आएंगे PNG और CNG के। इसकी थोड़ी विस्तार में मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं कि डोमेस्टिक नेचुरल गैस की प्राइसिंग से संबंधित 2014 की गाइडलाइंस में आज संशोधन किया गया। अक्टूबर 2014 में जो अनुमोदित गाइडलाइंस के अंतर्गत देश में जो उत्पादित नेचुरल गैस थी उसके दाम चार अंतर्राष्ट्रीय गैस हब्स में नेचुरल गैस के दाम के वेटेड एवरेज के आधार पर निर्धारित किए जाते थे। और ये 1 नवंबर 2014 में जब लागू हुई तो इसको इसके आधार पर हर छः महीने में दाम निर्धारित किए जाते थे। अगर आप देखेंगे तो वैश्विक कारणों के कारण विगत दो वर्षों में, डेढ़ से दो वर्षों में अंतर्राष्ट्रीय दामों में अत्यधिक वृद्धि हुई है। अगर मैं आपको बताऊं कि डोमेस्टिक गैस का निर्धारित प्राइस जो 1 अक्टूबर 2020 में 1.79 डॉलर था पर एमएमबीटीयू, वो बढ़कर 1 अक्टूबर 2022 में आठ पॉइंट सत्तावन डॉलर हो गया, यानी कि एक पॉइंट उनासी डॉलर से बढ़कर आठ पॉइंट सत्तावन डॉलर हो गया दो वर्षों में। और इससे जो पाइप नेचुरल गैस के और CNG के, जो हमारे कंप्रेस्ड नेचुरल गैस के उपभोक्ता थे, उनको ऊंचे दामों का बोझ सहना पड़ता था। किसानों को तो रियायती दाम पर खाद मिलती रही, भारत सरकार पर भी उसका बोझ पड़ा और हमारे उपभोक्ताओं पर बोझ ना पड़े तो इसकी परिस्थितियों को देखते हुए जो बदलाव किया, इसके लिए एक एक्सपर्ट कमेटी का गठन किया गया था। और एक्सपर्ट कमेटी ने जो अपने सुझाव दिए हैं उसी के आधार पर ये संशोधन है। पहला ये है कि डोमेस्टिक गैस के प्राइस अब इंटरनेशनल हब गैस के प्राइस के जगह, जो उसमें बदलाव किया उसकी जगह अब इंपोर्टेड क्रूड के साथ लिंक कर दिया गया है। और डोमेस्टिक राइस गैस का प्राइस यानी कि डोमेस्टिक गैस का दाम अब इंडियन क्रूड बास्टिक, बा, बास्केट के अंतर्राष्ट्रीय प्राइस का 10% होगा। मान लीजिए अगर 85% दाम है क्रूड का तो उसका 10% साढ़े आठ डॉलर होगा। और ये अब हर महीने तय किया जाएगा, हर छः महीने में तय नहीं होगा।
दूसरा, इसकी फॉर्मूला से जो निर्धारित हमने किया है कि एक फ्लोर प्राइस गैस का जो गैस प्राइस का है, एक फ्लोर और सीलिंग ये दोनों ही तय होंगी। फ्लोर को चार डॉलर रखा गया है और सीलिंग को साढ़े छः डॉलर रखा गया है। इससे उपभोक्ता भी बचे रहेंगे और हमारी इंडस्ट्री भी बची रहेगी। अगर बहुत कम हो जाता है तो भी इंडस्ट्री को नुकसान होता है, ज़्यादा बढ़ जाता है तो उपभोक्ताओं को इसका नुकसान होता है, तो इससे दोनों की रक्षा की जाएगी। सीलिंग को पहले दो वर्षों के लिए रखा गया है और ये प्राइस जैसे मैंने कहा प्रति माह घोषित हम लोग करेंगे। और इसमें हमारा प्रयास ये भी है कि डोमेस्टिक गैस प्रोडक्शन बढ़े, तो उस दिशा में भी पॉलिसी में 20% प्रीमियम उनको अतिरिक्त उत्पादन पर मिलेगा, ये भी उस दिशा में दिया गया है। अगर आप पिछले वर्ष देखेंगे तो लगभग 50-50% होता है। 50% हम इंपोर्ट करते हैं, 50% घरेलू उत्पादन से हम भारत की मार्केट की रिक्वायरमेंट को पूरा करते हैं। इसमें नई टेक्नोलॉजीज प्रोड्यूसर इस्तेमाल करें, उससे लाभ होगा, प्रोत्साहन मिलेगा। गैस प्रोड्यूसर्स एवं कंज्यूमर के इंटरेस्ट को बैलेंस रखते हुए ये गैस इकोनॉमी को, गैस आधारित इकोनॉमी को प्रोत्साहन दिया जाएगा और साथ ही साथ देश में गैस के उत्पादन को भी इससे बढ़ावा मिल पाएगा।